हर्यान वी म्यूजिक इंडास्ट्री के सूपर स्टार, हर्याना के लोगों के चहेते कलाकार, रैप के बादशाह, कलम के खिलाडी, केडी उर्फ कुलबीर दनोर्दा को हर्याना बीट्स की तरफ से जन्म दिन की हारदिक शुपकाम नाए कहते हैं अगर होसलों में दम हो तो आस्मान को नापने से कोई भी तूफान नहीं रोक सकता यही बात सिद्गी है हर्याना के जीन्दजिले के दनोर्दा गाउं के इस बेटे ने, जिसका नाम कुलबीर दनोर्दा है और संगी जगत जिनने केडी के नाम से जानता है केडी जिने हर्याना का हनी सिंग भी कहा जाता है और अपने रैप लिखने और बोलने में केडी किसी भी प्रकार से हनी सिंग से कम नहीं है केडी ने ना सिर्फ खुद का बल्कि अपने गाउं और प्रदेश का नाम देश भर में प्रसिद करके कई किर्तिमान हासिल किये हैं हर्याना बीट्स इस स्टार को जन्म दिन की बार बार बधायां देता है कुलबीर दनोदा का जन 15 सितंबर 1990 की दिन जीन्द जिले के दनोदा गाउं में एक किसान परिवार में हुआ था गाउं के स्कूल में पढ़ते हुए ही कुलबीर को गाने और लिखने का शौक पैदा हुआ और उसी वक्त से उन्होंने थोड़ा बहुत लिखना शुरू किया इन गानों को केड़ी अपने दोस्तों के सामने और स्कूल में सुनाने लगे जहां उन्हें काफी तारीफे मिली जिससे उन्हें इसक शेत्र में आगे बढ़ने का होसला मिला स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद कुलबीर दनोदा ने कॉलेज में एडमिशन ले लिया और अपने लेखन कारे को चारी रखा घर वालों से फीस के नाम पर एक्स्ट्रा पैसे लेकर कुलबीर स्टूडियो या कारिक्रमों में जाने पर खर्च करने लगे वो सिंगर्स और म्यूजिक डारेक्टर्स से मिल कर अपने गाने बनाने के प्रयास करते रहे शुरू-शुरू में कुलबीर दनोदा ने सिर्फ लिखने का कारे किया और उनके लिखे गाने कई सिंगर्स ने गाए भी इसके बाद कुलबीर दनोदा के मुलाकात रोहतक के कोकिला स्टूडियो के मालिक सतीश सहगल जी से हुई सतीश जी ने कुलबीर की प्रतिभा को पहचाना और उन्हें अपना शिशे मानते हुए इस सिक्षेत्र में आगे बढ़ाया सतीश सहगल जी ने कुलबीर दनोदा को अपना गाना गाने के लिए प्रिरित किया मगर कुलबीर ने रैप करने की सोची और फिर इसी फिल्ड में कूद पड़े सुरेंद्र रोमियों के साथ उन्होंने अपने रैप की शुरुवात की जिसमें बोलन का केलेगी बड़ा हिट गाना साबित हुआ शुरुवाती दो गानों से ही कुलबीर उर्फ केडी का नाम पूरे हर्याना में मशूर हो गया इसी सफर में आगे बढ़ते उनकी मुलाकात मनुदवन यानी एमडी से होई दोनों ने मिलकर अपनी युगल जोडी बना ली जो एमडी केडी के नाम से मशूर है एमडी केडी की जोडी के शुरुवाती गानों में पाईया पितल और फोजियां के तंबू थे जो काफी हिट हुए ये गाने हिट होने के बाद दोनों ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और एक से बढ़कर एक हिट गाने हर्याना को दिये वीडियो गानों के साथ साथ दोनों ने लाइब इवेंट करने भी शुरू किये और दिल्ली के बड़े-बड़े कॉलिजों में अपनी परफॉर्मेंस देकर दर्शकों का दिल जीता इस तरह से MD केडी ने हर्यानवी बोली के गीतों और रैप को राश्ट्रिय स्तर पर पहचान दिलाई केडी के रैप के कारण उन्हें हर्याना का हनी सिंग कहा जाने लगा लाइक स्टेज प्रोग्राम के लिए केडी को लगभग पूरे हिंदुस्तान से इंविटेशन आते हैं और ये जहां भी जाते हैं अपनी चाप छोड़ कर ही आते हैं खेत्री स्तर की म्यूजिक अल्बम के साथ साथ इस जोड़ी ने बॉलिवुट के फिल्मों में भी काम करने का मौका पाया जिनमें भांग ओवर फिल्म में इनके गानों को काफी पसंद किया कुलबीर दनोदा अपने गीतों में अपने गेटप का एक अलगी स्टाइल लेकर चलते हैं इसलिए इनके गीत सबसे ज्यादा देखे और सुने जाते हैं कुलबीर दनोदा के लिखे गीत देशी देशी ना बोलया करने तो लगभग पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाई है हर्यानवी म्यूजिक इंडास्ट्री का ये सबसे ज्यादा लोकप्रिये गानों में से एक है हाल ही में रिलीज हुए गाने बैटरी डाउन में कुलबीर दनोदा ने न सिर्फ अपनी कलम और आवाज का जादू दिखाया है बलकि एक नए स्टाइल में आकर आक्टिंग के भी जंडे गाडे हैं ये गाना भी लोगो द्वारा बहुत पसंद किया जा रहा है हर्याना बीट्स हर्याना के इस सुपर स्टार को एक बार फिर से जन्मदिन की हारदिक बढ़ाई देता है और कुलबीर दनोदा और केडी हर्याना में ही नहीं बलकि बॉलिवुड में भी धूम मचाएं download the app now